Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो लगभग चार से सवा चार बजे का बीच का टाइम है और मैं सब्ज़ी लेके आई थी। तो आज मैं सब्ज़ी लेने गई थी तो मुझे ना lauki दिख गई, बहुत अच्छी अच्छी सी हरी हरी lauki थी। तो मैंने सोचा चलिए आज lauki थोड़ी ज़्यादा लेके चलती हूँ क्योंकि उसका मुझे बनाना था halwa. मैं कई दिनों से सोच रही थी क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा मावा निकला हुआ रखा था तो उस मावे को मुझे यूज में लेना था। फिर मेरी इच्छा कर रही थी कि lauki ka halwa बना के भी खाने की। तो आज मैं बना रही हूँ lauki ka halwa मावा डाल के। तो इसके लिए मैंने ना लगभग एक किलो lauki मैं लेके आई थी, जिसमें से लगभग मैंने पाव भर lauki को मतलब बाहर निकाल लिया जिसकी मैं सब्ज़ी बनाऊंगी। और उसके बाद तीन पाव जो lauki बची उसको मैंने छील के अच्छे से धोने के बाद और इस तरह से कस लिया है। अब एक मोटे पेंदे की कढ़ाई में जो कसी हुई lauki है उसे डाल दिया है और इसी के साथ ही मैं इसमें चीनी भी डाल दूंगी क्योंकि मैं इसमें मावा डाल रही हूँ। और आप मावा नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें दूध डाल सकते हैं, दूध में lauki को पका सकते हैं और इसी के साथ फिर इसमें चीनी भी डाल देंगे। तो मैं यहाँ लगभग 200 ग्राम चीनी मैंने डाली अंदाजे से। अच्छे से इस तरह थोड़ी देर मिक्स करेंगे तो जो चीनी है पूरा पानी छोड़ देगी। थोड़ी देर हम हाई फ्लेम पर पका लेंगे ताकि जो पानी है वो अच्छे से सूख जाए। गैस की फ्लेम हाई है तो इसे लगातार चलाते हुए ही पकाएंगे, वरना ये जल जाएगा नीचे से। तो यहाँ पर मेरे पास लगभग 150 ग्राम मावा है, इसे मैंने निकाल लिया है और मैं इसे ना मोटा मोटा ऐसे ही हाथों से ही क्रम करके डालूंगी क्योंकि मुझे हल्के हल्के से मावे के दो दाने आते हैं वो अच्छे लगते हैं, इसलिए मैं इसको इस तरह से डाल रही हूँ। अगर आपको इस तरह से पसंद नहीं है तो आप कस सकते हैं इसी मावे को। मावा डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इस समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल आप लो पर रखिए, वरना नीचे से चिपक जाएगा। तो इसको लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे जब तक कि जो मावे के अंदर दूध है वो पूरा सूख नहीं जाएगा तब तक, और मावा भी अच्छे से मैस मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको लगभग दो से तीन मिनट तक ही पकाया। तो ये ना देखिए इस तरह से गाढ़ा हो गया है। बस मैं इसको इतना ही रखूँगी। लास्ट में मैं इसमें डालूँगी इलायची। तो मैं यहाँ पर तीन इलायची को इस तरह से मोटा मोटा कूट के इसमें डाल दूँगी क्योंकि मुझे इलायची का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं इसमें इलायची डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसमें अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या आप ऐसे ही इसको खा सकते हैं। तो मैंने इसमें है ना मोटी मोटी तीन इलायची को कूट दिया है और इस तरह से इसमें डाल दिया है। तो इस समय मैंने गैस की फ्लेम बिल्कुल बंद कर दी है। और अब मैं इलायची के साथ साथ इसमें एक चम्मच देसी घी भी डालूंगी। छोटा हुआ चम्मच है ये, जमा हुआ घी है। और घी डालने से अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा और साथ में इसमें शाइनिंग भी आएगी, दिखने में भी अच्छा लगेगा। तो इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से और अब ये halwa तैयार है। अगर आप halwa नहीं बनाना चाहते, इसकी barfi बनाना चाहते हैं तो इसको थोड़ा और पका लीजिए ताकि जो इसके अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए, फिर उसको आप आसानी से जमा सकते हैं। तो मैं वैसे इसी तरह हलवे के रूप में रखूँगी इसे। तो ये बनकर तैयार है आज का हमारा halwa. आपको कैसी लगी ये recipe कमेंट करके बताना। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके channel को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़ जाइए।